हेलो एवरीवन, मैं Minakshi Bajaj एक बार फिर आप सबका वेलकम करती हूं अपने चैनल पर। मुझे उम्मीद है कि आप एक रेगुलर व्यूअर हैं जो कि चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, सारे वीडियो लेक्चर्स को सुनते हैं और अपनी नॉलेज को बढ़ाते चले जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे HumanResourceManagement का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है MethodsOfJobTraining। ये है पार्ट वन। इसमें कई सारे मेथड्स हैं और इनको हम तीन वीडियो लेक्चर्स में कवर करेंगे। तो आज हम सीखेंगे OntheJobTrainingMethods। तो आइए स्टार्ट करते हैं इन मेथड्स को एक बढ़िया तरीके से और एग्जाम्पल्स के साथ समझना। ट्रेनिंग के मेथड समझने से पहले ये बहुत जरूरी है कि हमें ट्रेनिंग का मतलब पता हो। तो हम सीखेंगे कि मीनिंग ऑफ ट्रेनिंग क्या है। ट्रेनिंग एक प्रोसेस है जिसमें टीचिंग और लर्निंग दोनों इन्वॉल्व होते हैं। एक होता है ट्रेनर और एक होता है ट्रेनिंग। जो पर्सन ट्रेनिंग दे रहा है, मतलब जो सिखा रहा है, उसे बोला जाता है ट्रेनर। और जिसे ट्रेनिंग दी जा रही है वो नए नए स्किल्स को सीख रहा है, लर्न कर रहा है, उसे बोला जाता है ट्रेनिंग। अब ट्रेनिंग का पर्पस क्या होता है? ट्रेनिंग का पर्पस होता है एक एम्प्लॉय को काबिल बनाना, ताकि जिस काम के ऊपर रखा गया है उसे, वो उसे बढ़िया तरीके से या एक बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाए। ट्रेनिंग एक टू वे प्रोसेस है जिसमें नॉलेज का आदान प्रदान होता है। जो सिखाया गया है उसे चेक भी किया जाता है, फीडबैक भी लिया जाता है। ट्रेनिंग एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो कि चलता ही जाता है। ट्रेनिंग का बेसिक एम है इंप्रूवमेंट लाना एक पर्सन के बिहेवियर में और उसकी परफॉर्मेंस को बेहतर करना। और आजकल के टाइम में तो ट्रेनिंग नेवर एंडिंग हो गई है, क्योंकि बार-बार कुछ नया आ जाता है और एम्प्लॉयज को और वर्कर्स को वो चीजें सिखानी ही पड़ती हैं। और मुझे उम्मीद है कि मेरे से पढ़ना आपको अच्छा लगता है, तो अगर हाँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नोटिफिकेशन को भी ऑन रखिए ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो लेक्चर आए आपको उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाए। लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए नॉलेज को। अब बारी आ गई सीखने की डेफिनेशन। डेफिनेशन मैंने यहाँ पर ली है डेल एस बीच की, जिन्होंने बोला कि ट्रेनिंग एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोसीजर है जिसमें पहले से ही सब सोच लिया जाता है कि जो लोग ट्रेनिंग लेंगे उन्हें क्या सिखाया जाएगा, कौन सी नॉलेज दी जाएगी, कौन-कौन से नए स्किल्स के बारे में उन्हें बताया जाएगा। और जो भी नॉलेज है या स्किल्स है वो देने के पीछे एक डेफिनेट पर्पस है पर्पस है जॉब के रिलेटेड परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करना। जब एक नया एम्प्लॉय ऑर्गेनाइजेशन में आता है तो कई बार जो उसकी कॉम्पिटेंस है, यानी जो उसकी काबिलियत है उसमें और जो जॉब की रिक्वायरमेंट्स है उसमें गैप होता है, तो उस गैप को फिल करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है ताकि काम भी बढ़िया हो और एम्प्लॉय के अंदर भी कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। ट्रेनिंग के कई सारे METHODS हैं, चार्ट को ध्यान से देखिए। इन METHODS को तीन ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया है। पहले तो है OntheJobTraining, दूसरे हैं ऑफ द JobTraining और तीसरे हैं इलेक्ट्रॉनिक ट्रेनिंग। आज का वीडियो लेक्चर होगा OntheJobTrainingMethods के बारे में। जब एक कंपनी में ये डिसाइड किया जाता है कि ट्रेनिंग को OntheJobTraining देनी है, वहां पर उस ट्रेनिंग को प्लेस कर दिया जाता है उसकी रेगुलर जॉब पे। काम करते समय ही उसको सिखाया जाता है। ट्रेनी सीखता है, उसे गाइडेंस दी जाती है, सुपरविजन दी जाती है उसके सुपीरियर के द्वारा या जो इंस्ट्रक्टर उसके साथ रखा गया है उसके द्वारा। ट्रेनी लर्न करता है, ऑब्जर्व करता है और उसे अपनी जॉब को एक बेहतर तरीके से हैंडल करना आ जाता है। OntheJobTraining को लर्निंग बाय डूइंग भी बोला जाता है। काम करते समय ही उसके अंदर इंप्रूवमेंट्स आ जाती हैं इस मेथड को यूज करने से। कई सारे METHODS हैं जिसकी मदद से OntheJobTraining दी जा सकती है। अब जब आप चार्ट को देखेंगे तो ये पाएंगे कि मैंने पांच METHODS के बारे में बात की है। एक एक करके हम इन पांचों को समझेंगे, एग्जाम्पल्स भी लेंगे ताकि हर एक मेथड की बारीकियां आपको एक बढ़िया ढंग से समझ आ जाएं। सबसे पहला मेथड है JobInstructions. JobInstructions एक बड़ा ही पॉपुलर मेथड है। इसे स्टेप बाय स्टेप लर्निंग भी बोला जा सकता है। जनरली इस मेथड को यूज किया जाता है सुपरवाइजर्स को उनका काम सिखाने के लिए। ये एक बेहतरीन मेथड है जिसकी मदद से नए नए मोटर स्किल्स या रेपिटेटिवली काम जो होते हैं उनके बारे में नॉलेज गेन की जा सकती है या इम्प्रूवमेंट लाई जा सकती है। इसके अंदर चार स्टेप्स परफॉर्म किए जाते हैं। सबसे पहला तो है प्रेपरेशन ऑफ द ट्रेनीज। इसके अंदर जिसको भी ट्रेनिंग देनी है उसे उसकी काम के बारे में बताया जाता है, उसके इंटरेस्ट के बारे में जाना जाता है और उसे इस बात के बारे में गंभीरता से बताया जाता है कि उसकी जॉब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
दूसरा point, explaining each step of the job. इसके अंदर जो भी जॉब उसने परफॉर्म करनी है उसके एक एक ऑपरेशन के बारे में बताया जाता है। उसको वर्क साइट के ऊपर लेके जाया जाता है और हर एक स्टेप को डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया जाता है। तीसरा पॉइंट आ जाता है ट्रेनीज को इंस्ट्रक्शंस देना। इसमें जो भी ट्रेनिंग है उसे उन्हें इंस्ट्रक्शंस दी जाती है और बोला जाता है कि ट्राई करो, और जब वो ट्राई करते हैं तो उन्हें जज किया जाता है कि वो किस प्रकार से काम कर रहे हैं। चौथे स्टेप में चेक किया जाता है कि जो समझाया था क्या उसी तरीके से किया, कहाँ पर करेक्शन करने की जरूरत है, जहाँ कमी रह गई, डेफिशिएंसी का मतलब है कमी, जहाँ कमी रह गई उस कमी को ठीक करवाया जाता है। दूसरा इसके अंदर है coaching. coaching देने के लिए एक एक्सपीरियंस मैनेजर की जरूरत होती है। वही मैनेजर होता है जो कि ट्रेनी को समय समय पर इंस्ट्रक्शंस देता है, ट्रेनिंग देता है और जब एम्प्लॉइज काम करते हैं उन्हें क्रिटिकली अप्रेज करता है। क्रिटिकली अप्रेज करने का मतलब ये है उन्हें उनके काम के बारे में बताता है, उनके काम में कमियां क्या है और उनके काम में क्या चीज बढ़िया हो रही है, दोनों ही पॉइंट्स उनको डिटेल में समझाता है और इम्प्रूवमेंट की राह पर लेकर चलता है। कोच कैसा होना चाहिए, इसकी सिलेक्शन एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट काम है। तो कोच को सिलेक्ट करते वक्त कोच की पर्सनालिटी, उसके अंदर क्या-क्या खूबियां हैं, क्या स्किल्स हैं उसमें, ये देखा जाएगा, कितना एक्सपीरियंस है उसको और नॉलेज कितनी है। इसके साथ ये भी देखना बहुत ज़रूरी है कि उसके कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे हैं, क्या वो अपनी बात को बढ़िया ढंग से दूसरे तक पहुंचा पाता है और दूसरा जो पूछना चाहता है क्या उसके डाउट्स को बढ़िया तरीके से क्लियर कर पाता है। जिसमें ये सब खूबियां होंगी उसे ही सिलेक्ट किया जाएगा coaching देने के लिए। तीसरा पॉइंट आ जाता है JobRotation. JobRotation समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। एग्जाम्पल है यहाँ पर मिस नवनीत के बारे में, जो कि एक्स वाई जेड लिमिटेड के अकाउंट्स डिपार्टमेंट में काम करती हैं। उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मैनेज करना जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनके प्रोविडेंट फंड के अकाउंट्स को। अब कंपनी डिसाइड करती है कि मिस नवनीत को और ट्रेनिंग देने के लिए उनकी जॉब को रोटेट कर दिया जाएगा।
जॉब को रोटेट कर दिया गया और अब मिस नवनीत काम करती हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में। उनकी ड्यूटी है परचेजेस करना। जो भी रॉ मटेरियल, कच्चा माल चाहिए प्रोडक्शन के लिए, सारी परचेजेस वही मैनेज करती हैं। अब यहाँ से हमें यह समझ आया कि जब भी JobRotation होगी वो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही होगी, ऑर्गेनाइजेशन से दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं भेजा जाएगा और लेवल भी नहीं बदलेगा, रोल बदलेगा। जैसे कि यहाँ पर वो अकाउंट्स डिपार्टमेंट से आ गई प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, पर उनका जो लेवल था, नौकरी का जो ओहदा था, ना बढ़ाया गया और ना ही उसे घटाया गया। तो JobRotation है पीरियोडिकल मूवमेंट्स, जहां पर समय समय पर एम्प्लॉइज को एक से दूसरी जॉब में भेजा जाता है, शिफ्ट कर दिया जाता है एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में। इसका क्या फायदा होता है? एम्प्लॉइज की नॉलेज बढ़ती है और नए-नए काम करने के स्किल्स वो सीखते चले जाते हैं। तो my dear learners, अगर मेरे वीडियो लेक्चर सुन के आपके भी स्किल्स बढ़ रहे हैं तो एक लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और लेक्चर्स को शेयर कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा। चौथा पॉइंट है CommitteeAssignments. CommitteeAssignment समझने के लिए हम पहले एक एग्जाम्पल सुनेंगे, फिर उसके बाद उसका मीनिंग डिटेल में जान लेंगे। बात है यहाँ पर एबीसी लिमिटेड कंपनी के बारे में, जो कि एक प्रॉब्लम फेस कर रही है। प्रॉब्लम है एम्प्लॉय टर्नओवर की, एम्प्लॉयज काम छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। अब कंपनी ने डिसाइड किया कि हम यूज करेंगे CommitteeAssignments. उन्होंने ग्रुप बनाया चार ट्रेनीज का, उनके साथ उनकी सुपरवाइजर भी थी उस ग्रुप में, जो कि थी मिस अंजना। अब मिस अंजना इन ट्रेनीज को कहती हैं कि तुम सब कलेक्टिवली, मतलब मिलजुल कर काम करो और जो प्रॉब्लम हमारी कंपनी फेस कर रही है उसका कोई हल निकालो। अब ये बन गई एक कमेटी जिसे दे दी गई असाइनमेंट एम्प्लॉय टर्नओवर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। अब इस कमेटी में जितने भी मेंबर्स होंगे सबको एक राइट मिलेगा, एक हक मिलेगा कि वो वोट कर पाएं किसी भी डिसीजन को फाइनल करने से पहले। हर एक ट्रेनी टीम का पार्ट होगा, नए नए आइडियाज देगा कि एम्प्लॉइज को कैसे रिटेन करें कि वो नौकरी छोड़कर ना जाएं। सारे आइडियाज को इकट्ठा किया जाएगा और प्रॉब्लम को सॉल्व करने की मैक्सिमम कोशिश की जाएगी। फायदा ये होगा कि ट्रेनीज एक दूसरे के बारे में जानेंगे, सारे मेंबर्स एक दूसरे से बात करेंगे, लोगों के आइडियाज निखर कर बाहर आएंगे।
इसी तरीके से प्रोसेस चलता जाएगा और एंड में कंसेंसस पर पहुंच जाएगी सारी कमेटी। कंसेंसस का मतलब होता है सहमति। तो फायदा ये होगा कि सारी टीम को समझ आएगा कि कब अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है और कब अपने इमोशंस को दिखाना है, कब अपने एंगर को, अपने गुस्से को शो करना है और कब अपने गुस्से को पी जाना है। तो यहां से हमें ये समझ आया कि CommitteeAssignments जब की जाती हैं तो कमेटी बनाई जाती है। उस कमेटी में सुपरवाइजर भी होता है और ट्रेनीज भी होते हैं। सबके पास इक्वल अथॉरिटी होती है पार्टिसिपेट करने की। सबको दिया जाता है राइट टू वोट। डिसीजन लेते समय हर एक व्यक्ति को इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाती है। पांचवा तरीका है Apprenticeship. Apprenticeship का मतलब होता है जहां पर एक नए एम्प्लॉय को अपॉइंट किया जाता है एज अप्रेंटिस, शिक्षा लेने वाला, और उसे एक सीनियर के साथ काम पर लगा दिया जाता है। अप्रेंटिस समय समय पर सारे METHODS के बारे में सीखता है, अपने सीनियर को ऑब्जर्व करते हुए उसकी मदद करता है असिस्टेंट की तरह। इस तरीके से जॉब पर रहते हुए ही वो अपने सीनियर से शिक्षा प्राप्त करता है। अब ये तो थे सारे METHODS। अब बारी आ गई कि इन METHODS की मेरिट्स क्या हैं। इन सभी METHODS की मेरिट सेम ही हैं। जैसे सबसे पहले तो ट्रेनी को एक्चुअल एनवायरनमेंट में रहते हुए सारा काम समझ आ जाता है और ये इकोनॉमिकल है, ज्यादा खर्चा नहीं होता ऐसी ट्रेनिंग देने में। रूल्स की और प्रोसीजर्स की पूरी इंफॉर्मेशन दे दी जाती है और सुपरवाइजर को भी फील होता है कि उसके ऊपर बहुत जिम्मेवारी है, वो ही नए ट्रेनीज को काम सिखा रहा है और ऑर्गेनाइजेशन की बेहतरी में एक बहुत ही बढ़िया रोल प्ले कर रहा है। इन सभी METHODS की कमी यही है कि अगर ट्रेनर अच्छा ना हो तो ऐसी ट्रेनिंग का कोई भी फायदा नहीं होता और ट्रेनी कभी-कभी इक्विपमेंट को भी खराब कर देते हैं क्योंकि उन्हें अपना काम बढ़िया सा नहीं आता। इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट हुआ। हम मिलेंगे बहुत जल्द एक नए वीडियो लेक्चर में, जिसमें सीखेंगे OntheJobTraining के बारे में।